नमस्कार, मैं हूं मोहम्मद आसिफ और आप देख रहे हैं SPN9news। क्या वाकई में चौकीदार चोर है? इसकी सच्चाई आप कैसे समझ सकते हैं या कैसे बूझ सकते हैं, ये जानने का वक्त आ गया। इसलिए एक वीडियो के माध्यम से पहले आपको बताते हैं कि चौकीदार चोर है या नहीं है और सीबीआई ईडी का जो खेल चल रहा है इसकी सच्चाई हम आपके सामने रखेंगे। लेकिन पहले देखिए कि कैसे कन्हैया कुमार चौकीदार चोर है कि नहीं उसका खुलासा कर रहे हैं।
भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का सेफ गार्ड है। हम इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के पहरेदार हैं, हम इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के असली चौकीदार हैं, इस बात को याद रखिएगा। और इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन इस बात को रिजॉल्व करता है, we the people of India. और यह जो we the people of India है, इसमें इस देश में रहने वाले वो तमाम लोग, चाहे हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, ईसाई हो, जैन हो, पारसी हो, बुद्धिस्ट हो, या वैसे भी लोग जो किसी धर्म को नहीं मानते हैं, वो सब भारत के लोग हैं और उनके हकूक के लिए, उनके अधिकार के लिए, कल्याणकारी राज्य की अवधारणा को बचाए रखने के लिए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस संघर्ष करेगी। और यही जो पॉलिटिकल रेजोल्यूशन है कि हम देश के लोगों के बुनियादी सवालों के लिए रोजी रोटी, कपड़ा, मकान, शिक्षा, स्वास्थ्य, सड़क, बिजली, पानी और इस देश के संविधान के लिए संघर्ष करते रहेंगे।
आपने कन्हैया कुमार को सुना और देखा कि किस तरीके से कन्हैया कुमार चौकीदार चोर के बारे में पूरा खुलासा कर दिया, तमाशा मचा दिया। उसके बाद दिल्ली, जहां इस वक्त मैं वीडियो शूट कर रहा हूं, वो दिल्ली यानी देश की राजधानी दिल्ली है और इसी दिल्ली में इन दिनों सीबीआई और ईडी का जबरदस्त तमाशा चल रहा है। कभी manish sisodia को लेकर तो कभी जो है बिहार में लालू प्रसाद के घर और कभी केसीआर की बेटी, ये तमाम जगह आप देख रहे हैं। अब इसको लेकर manish sisodia को लेकर जो तमाशा किया गया है, जबरदस्ती उनको तिहाड़ जेल में जो ठूंसा गया है और उसके बाद ईडी ने जो गिरफ्तार किया है, इसकी हकीकत को जरा समझ लीजिए। और ये कोई और नहीं, आम आदमी पार्टी के सांसद संजय जी क्या कह रहे हैं, जरा गौर से सुनिए।
सभी पत्रकार बंधुओं को नमस्कार। मोदी जी की प्रताड़ना, उनकी कार्रवाई, उनका उत्पीड़न इस कदर बढ़ गया है कि जिस व्यक्ति ने दिल्ली के 18 लाख बच्चों को अच्छी शिक्षा देने के लिए दिन रात मेहनत किया, जिस व्यक्ति के शिक्षा मॉडल को पूरी दुनिया सराह रही है, अमेरिका के राष्ट्रपति की पत्नी हिंदुस्तान आती है तो कहती है हमें manish sisodia और अरविंद केजरीवाल जी के द्वारा बनाए गए स्कूलों को देखना है। आज उस manish sisodia को सीबीआई में मानसिक उत्पीड़न दिया जा रहा है, उनका मेंटल हैरेसमेंट किया जा रहा है, उनको जानबूझ के कहा जा रहा है कि सारे आरोप एक पन्ने पर लिख कर दे दे रहा हूं, इस पे साइन कर दो। ये किस प्रकार का शासन आप चलाना चाहते हैं? ये किस प्रकार से आप जांच करना चाहते हैं? ये क्या तरीका है आपका कि जबरन आप किसी से अपराध कबूलवाने के लिए, अपराध कबूल कराने के लिए उसका मानसिक उत्पीड़न करेंगे? और ये बात न्यायालय के सामने कल manish sisodia जी के वकील ने और manish sisodia जी ने न्यायालय को बताया। मैं समझता हूं निश्चित रूप से न्यायाधीश महोदय इसका संज्ञान लेंगे, लेकिन अगर आप इस पूरे मामले को देखिए, पहली चार्जशीट सीबीआई दाखिल करती है। जब चार्जशीट दाखिल होती है तो कई गवाहों के बयान लेती है। चार्जशीट दाखिल करती है तो कई साक्ष्यों और तथ्यों को आधार बनाकर चार्जशीट दाखिल करती है, लेकिन उस चार्जशीट में किसी ने नहीं कहा कि manish sisodia कहीं से भी साजिश करता है या उन्होंने कहीं कोई पैसे की लेन देन की है या कहीं उन्होंने कोई रिश्वत खाई है। सप्लीमेंट्री चार्जशीट आई सीबीआई की, उसमें भी कहीं किसी ने manish sisodia का नाम नहीं लिया। तो ना पहली चार्जशीट में सीबीआई की manish sisodia, ना दूसरी चार्जशीट में सीबीआई की manish sisodia. तो नरेंद्र मोदी जी ने हड़काया, डांटा, बिगड़ा, बोले हमारा मकसद ही फेल हो जाएगा, जिन लोगों पे कार्रवाई करना है उन पे कर ही नहीं रहे, बनाओ फर्जी मामले, बनाओ फर्जी मुकदमे, करो मानसिक उत्पीड़न, किसी भी तरीके से अपराध सिद्ध करो। और तब बिना साक्ष्य, बिना आधार, बिना किसी सबूत के manish sisodia को गिरफ्तार किया गया।
कोई कहता है दस हजार करोड़ की रिश्वत खा ली, कोई कहता है बीस हजार करोड़ की रिश्वत खा ली, कोई कहता है हजार करोड़ की रिश्वत खा ली। मैं भाजपाइयों से पूछना चाहता हूं, तुम्हारे तोते ने चौदह घंटे छापेमारी की, सीबीआई ने चौदह घंटे छापेमारी की manish sisodia के घर, कुछ नहीं निकला। गांव में छापेमारी की, वहां भी कुछ नहीं निकला। दफ्तर में छापेमारी की, वहां भी कुछ नहीं निकला। बैंक का लॉकर चेक किया, वहां भी कुछ नहीं निकला। अरे बेईमानो, तुम्हारे लोगों पर बीजेपी के एमएलए के बेटे के यहां छह करोड़ रुपए तो कैश रिश्वत बरामद हुई, कैमरे पर बरामद हुई। क्या कार्रवाई की उसके खिलाफ? कहां है तुम्हारी सीबीआई ईडी? कहां है तुम्हारा इनकम टैक्स डिपार्टमेंट? जो भ्रष्टाचारी तुमसे जुड़े हुए हैं, वो चाहे मुकुल राय हो, शुभेंदु अधिकारी हो, हेमंत विश्व शर्मा हो, अजीत पवार पर कहते थे सिंचाई घोटाला है, येदियुरप्पा पर माइनिंग घोटाला, व्यापम घोटाला, शिवराज सिंह पर, नारायण राणे पर सीबीआई की जांच चल रही थी। जो बीजेपी में शामिल हो गया वो राजा हरिश्चंद्र हो गया, उसके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं होती। तो पूरा देश इस बात को देख रहा है कि किस प्रकार से बिना सबूत, बिना साक्ष्य के एक लोकप्रिय नेता, एक लोकप्रिय शिक्षा मंत्री जिन्होंने दिल्ली के बच्चों का भविष्य बनाने के लिए काम किया, उनको जबरन नरेंद्र मोदी जी अपराधी बनाने का प्रयास कर रहे हैं। और समय आने पर इस देश की जनता और दिल्ली की जनता इस बात का जवाब देगी।
नहीं मतलब आरोप आरोप क्या लगा रहा है?
आपके कोई प्रश्न हो?
किसकी शह पे मानसिक उत्पीड़न कराया जा रहा है? क्या आपका आरोप?
भारत की सरकार और नरेंद्र मोदी जी देश के प्रधानमंत्री हैं, और किसकी सह पे हो रहा है? आप मुझे बताइए, जिस व्यक्ति के खिलाफ किसी भी प्रकार का कोई साक्ष्य नहीं, सबूत नहीं, पहली चार्जशीट में नाम नहीं, दूसरी चार्जशीट में नाम नहीं, जिसके घर पे छापेमारी हो गई, गांव में छापेमारी हो गई, बैंक में छापेमारी हो गई, दफ्तर में छापेमारी हो गई, कुछ नहीं मिला, तो अब आप उसका मानसिक उत्पीड़न कर, करके कह रहे हैं कि अपराधी बन जाओ, अपराधी बन जाओ। ये किसके कहने पे किया जा रहा है? ये भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के कहने पर किया जा रहा है, क्योंकि सीबीआई उनकी एजेंसी है, उनके अधीन आती है। ये मेरा सीधा आरोप है।
सर एक सवाल और। अ, सर आम आदमी पार्टी और कांग्रेस एक ग्राउंड्स पे कॉमन है कि आप लोग दोनों मिसयूज ऑफ एजेंसी कहते हैं कि गवर्नमेंट एजेंसी मिसयूज कर रही है, पर आज जो चिट्ठी लिखी गई उसमें कांग्रेस उसका पार्ट नहीं है, तो क्या इलेक्टोरल इंटरेस्ट के कारण?
ये कांग्रेस वालों से पूछिए, उसका जवाब मैं कैसे दे सकता हूं? जो चिट्ठी है उसके बारे में जरूर बता देता हूं। पिछले आठ वर्षों में ईडी ने तीन हजार छापेमारी की, लगभग पंचानबे प्रतिशत छापेमारी विपक्ष के नेताओं पे किए गए और कन्विक्शन रेट जो ईडी का है वो मा, मात्र पॉइंट फाइव परसेंट, दशमलव पांच प्रतिशत, यानी कि तीन हजार लोगों पे छापेमारी हुई, दशमलव पांच प्रतिशत लोगों पे आरोप सिद्ध हुआ, बाकी आरोप झूठे थे। तो सीबीआई का, ईडी का मिसयूज हो रहा है, ये तो खुली आंखों से आप देख सकते हैं। एक व्यक्ति पे सीबीआई की जांच चल रही होती है, जैसे ही वो बीजेपी में शामिल हो जाता है, वॉशिंग पाउडर निरमा से उसको धुल के बाहर कर दिया जाता है, वो राजा हरिश्चंद्र हो जाता है। आप उठा के देख लीजिए ना, सारे रिकॉर्ड उठा के देख लीजिए, मैंने इतने नाम तो लिए यहां आपके सामने। जो जो बीजेपी में गया सारी जांच बंद हो गई।
आपने इन दोनों वीडियो को देखा और दोनों वीडियो को देखने के बाद एक तरफ चौकीदार चोर है, इसकी सच्चाई कन्हैया कुमार ने बताई, और मोदी सरकार की जांच कब होगी, उनके भ्रष्टाचार की हकीकत कब आएगी, इसको लेकर संजय जी ने बताया जो आपने देखा। अब देखना पड़ेगा कि क्या वाकई में वाकई में विपक्ष को बर्बाद करने की साजिशें रची जा रही हैं, या फिर अगर ईडी या सीबीआई इतनी ईमानदार है तो फिर मोदी सरकार की, की जांच क्यों नहीं करती, ये सबसे बड़ा सवाल है। आपको क्या लगता है हमें कमेंट कर जरूर बताइएगा, और साथ ही साथ आपको वीडियो मेरा अच्छा लगा तो शेयर जरूर करिएगा। आज के लिए इतना ही, मुझे दीजिए इजाजत और आप देखते रहे SPN9news। नमस्कार।